Hello students, welcome again. बच्चे हम लोग आज हैं अपने BCK के चैप्टर नंबर 4 के लेक्चर नंबर 2 के साथ। याद करो बच्चा, जब हमने लास्ट लेक्चर इस चैप्टर का देखा था, इस चैप्टर के लास्ट लेक्चर में हमने बातें अब तक कर ली हैं बच्चे government policies for business growth की, मतलब सरकार के उन नीतियों की जिन नीतियों से हमारे बिजनेस का ग्रोथ होता है। हमने ये सारी बातें वहाँ पे कर ली थी, है ना बच्चे। अब ये सारी बातों को करने के बाद बच्चे जैसे ही हम लोग आगे बढ़ रहे थे तो आगे बढ़ते हुए हम लोगों ने लिबरलाइजेशन के कॉन्सेप्ट्स को, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, ये हमने देखा। हमने ये देखा कि पॉलिसी का मतलब क्या होता है। याद करो पॉलिसी के मतलब को देखने के बाद फिर हम लोग आगे बढ़े और पब्लिक पॉलिसी को हमने देखा, है ना। पब्लिक पॉलिसी को देखने के बाद अब उसी पब्लिक पॉलिसी को कंटिन्यू कर रहा हूँ बच्चे आज के इस लेक्चर में। बड़े ध्यान से देखना और देखो क्या कहता हूँ। कहता हूँ यहाँ पे बच्चे कि Thomas R. Dye says that public policy is whatever government chooses to do or not to do. कहता है थॉमस आर डाई का ये कहना है कि पब्लिक पॉलिसी, सरकारी नीतियां जो हैं वो ऐसी नीतियां हैं जिसमें लोग जो हैं, मतलब कि सरकार जो है वो ये चुनती है कि हमारे देश में रहने वाले लोग क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे। Richard Rose Richard Rose says that public policy is not a decision, it is a course or pattern of activity. ये लो, कहता क्या है रिचर्ड रोज ने क्या कहा है? रिचर्ड रोज कहते हैं कि पब्लिक पॉलिसी जो है वो एक डिसीजन नहीं है, वो एक निर्णय नहीं है, है ना। पब्लिक पॉलिसी जो है वो क्या है, एक कोर्स है या एक पैटर्न ऑफ एक्टिविटी है जिससे हम लोग अपने देश को आ, मतलब कि काम करने के तरीके को हम लोग उसमें इलेबोरेट करते हैं। उसी तरीके से किसी भी सेट ऑफ वर्क को परफॉर्म किया जाता है और कंट्री जो है, इकॉनमी जो है वो आगे बढ़ता है, है ना। Public policy according to them is summation of decisions followed by many. कहता है कि पब्लिक पॉलिसी जो है उन लोगों के अकॉर्डिंग इसका मतलब ये है कि पब्लिक पॉलिसी जो है वो बहुत सारे लोगों के द्वारा बनाया गया डिसीजन या बहुत सारे लोगों के द्वारा लिया गया निर्णय है ना, लिया गया डिसीजन है। कहता है India is a pluralistic society, therefore there are many opinions. हमारा देश जो है बाबू वो प्लूरलिस्टिक सोसाइटी है, अलग अलग तरह के लोग रहते हैं, इसलिए हमारे देश में अलग अलग तरह की लोगों की सोच है, अलग अलग तरह की लोगों के ओपिनियंस हैं। We have a complex legal system. कहता है हमारे यहाँ कॉम्प्लेक्स लीगल सिस्टम है, मतलब एक बहुत ही जटिल एक कानूनी प्रक्रिया है। Whereas in Dubai laws are stringent but very simple. लेकिन वहीं दूसरी तरफ दुबई की अगर बात करो तो दुबई में जितने भी नियम हैं बाबू वो कठोर तो हैं लेकिन बड़े ही आसान हैं।
कहता है in Carl J Friedrich's opinion public policy is a proposed course of action of a person, है ना। कार्ल जे फ्रेडरिक के ओपिनियन में कहा जाता है कि पब्लिक पॉलिसी जो है वो एक प्रपोज्ड कोर्स ऑफ एक्शन है, मतलब कि एक ऐसा काम करने का तरीका जो बताया जाता है, मतलब कि जो लोगों को सरकार के द्वारा, सरकार के तरफ से समझाया जाता है और जिस तरीके से देश के लोग जो हैं वो काम करते हैं। कहता है ग्रुप और government within a given environment providing opportunities and obstacles which the policy was proposed to utilize and overcome in an effort to reach a goal to realize an objective or purpose. ये लो बच्चा, कहता क्या है? कहता है कि एक ऐसा कोर्स ऑफ एक्शन है जिसको बहुत सारे लोग मिलकर के प्रपोज करते हैं, बहुत सारे लोग मिलकर के इसको तैयार करते हैं, जिसमें ग्रुप और गवर्नमेंट हो सकता है, है ना। एक किसी भी इन्वायरमेंट के अंदर जिसमें अपॉर्चुनिटीज़ लोगों के लिए होते हैं, जिसमें लोगों के लिए बाधाएं होती हैं, which the policy was proposed to utilize and overcome in an effort to reach a goal, to realize an objective or purpose. कहता है कि और ये सारे जो पॉलिसी होते हैं, ये पॉलिसी इसलिए बनाए जाते हैं ताकि किसी भी एक कंट्री में जो भी उस कंट्री का ऑब्जेक्टिव है, जो भी उस कंट्री का गोल है, उस गोल को हम लोग अचीव कर सकें, हम लोग इकोनॉमिकली आगे बढ़ सकें, ये कहता है। कहता है in USA Martin Luther King fought for the rights of black people, है ना। यूएसए की अगर बात करो तो मार्टिन लूथर किंग जो हैं वो ब्लैक पीपल के अधिकारों के लिए लड़े थे। In India Swami Vivekananda had an inclusive approach towards the downtrodden socially outcast people. कहता है कि स्वामी विवेकानंद का जो अप्रोच था वो बिल्कुल अलग था उन सारे लोगों के लिए जिसको समाज में बहुत ज़्यादा दबाया जाता है, है ना, जो समाज में अति पिछड़ा है उन लोगों के लिए। Indian policies are directed for upliftment of socially deprived classes. कहता है इंडियन पॉलिसीज जो है वो उस वो डायरेक्ट किया जाता है, इंडियन पॉलिसीज को तैयार किया जाता है किस लिए? अपलिफ्टमेंट के लिए। किस चीज़ के अपलिफ्टमेंट के लिए? सोशली डिप्राइव्ड क्लासेस, मतलब जो भी सामाजिक तौर पे समाज के तरफ से बाबू जो वैसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा सुविधाएं नहीं मिली हैं, उन सारे लोगों के लिए भी हमारे यहाँ बहुत सारी नीतियाँ बनती हैं, जिन नीतियों से वैसे लोग जो समाज में अपने अधिकार को सही तरीके से नहीं प्राप्त कर पाते हैं, जो सही तरीके से शिक्षण नहीं प्राप्त कर पाते हैं, जो सही तरीके से दवा, उसके बाद एजुकेशन, शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाते बाबू, उनके लिए भी हमारे देश में अलग-अलग सुविधाएं पॉलिसीज़ में सरकार के द्वारा बनाई गई है। कहता है from the aforementioned discussion it is clear that public policies are well thought of governmental decisions, है ना। ऊपर के डिस्कशंस की अगर बात की जाए तो यहाँ कहा जाता है it is clear that public policies are well thought of governmental decisions. कहा जाता है कि पब्लिक पॉलिसी जो है वो सरकार के तरफ से सोची समझी गई और ली गई निर्णय है, ली गई ये आ, नीतियां बाबू जो बनती हैं वो सब क्या है, वो डिसीजन जो है वो गवर्नमेंट के तरफ से, मतलब उनके जो डिसीजंस होते हैं, उनके जो निर्णय होते हैं, जो सोच समझ के वो लोग लेते हैं देश के कल्याण के लिए, देश के भलाई के लिए, डेवलपमेंट के लिए, उसकी बात करता है, है ना। कहता है and these are the resultants of various social and economic activities which the government undertakes in pursuance of clearly defined goals and objectives. कहता है कि और ये जो, अ, रिजल्ट्स होते हैं ये social economic activities which the government undertake in pursuance of clearly defined goals and objectives. कहता है जिसको हमारे देश की सरकार जो है वो एक, अ, मतलब कि पहले से प्री डिटरमाइंड गोल जो तैयार हो चुकी होती है उस गोल को अचीव करने के लिए ये सारे निर्णय लिए जाते हैं, है ना बच्चा। ये कहता है, कहता है the nature of public policies has the following characteristics. Public policies के जो नेचर हैं उसके ये सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। पहला, public policies are always goal oriented. कहता है बाबू कि पब्लिक पॉलिसी जितनी भी सरकारी नीतियां होती हैं वो सारी की सारी नीतियां गोल ओरिएंटेड होती हैं। गोल ओरिएंटेड कहने का मतलब सबका कोई ना कोई एक लक्ष्य होता है और उसी लक्ष्य के प्राप्ति के लिए ये सारी नीतियां बनाई जाती हैं। These are formulated and implemented in order to attain certain objectives which the government has in view for the ultimate benefit of the masses in a welfare state. कहता क्या है? कहता है कि ये सब बनाई जाती हैं, इसको लागू किया जाता है इसलिए ताकि हम लोग, अ, मतलब हमारे सरकार की, हमारे देश की जो कुछ खास तरह की जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, है ना, कुछ खास तरह के जो उद्देश्य हैं, उन उद्देश्यों को पूरा किया जा सके, साथ ही साथ देश में रह रहे लोगों का कल्याण हो सके, देश का विकास हो सके, इन सब चीज़ों के लिए। कहता है these policies clearly spell out the programmes of government. कहता है ये पॉलिसियां जो हैं, ये पॉलिसियां सरकार के तरफ से बनाई गई जो योजनाएं हैं उन योजनाओं को दर्शाता है। For example, the banks are instructed by government to initiate financial plan and they are bound to open branches in villages. कहता है कि एग्जाम्पल के लिए अगर देखो तो जितने भी बैंक हैं हमारे देश में, उन सारे बैंकों को ये कहा गया है कि आप ग्रामीण क्षेत्रों में भी, अ, ब्रांचेस डालिए, आप ऐसे फाइनेंशियल प्लानिंग कीजिए जिससे सिर्फ शहरी नहीं, अर्बन नहीं, रूरल एरिया के लोगों का भी बेनिफिट हो सके। Opening of low frill accounts under Jan Dhan Yojana. कहता है लो फ्रिल अकाउंट मतलब कि बिना किसी, अ, बैलेंस के रखने के बावजूद भी वो अकाउंट आपका चलता रहेगा, जनधन योजना जिसको सरकार ने बनाया। हैड बीन मेड मैंडेटरी, ये मैंडेटरी किया गया हर किसी के लिए। This policy of financial inclusion is a goal oriented policy. कहता है कि ये जो पॉलिसी है बच्चा, ये कैसा पॉलिसी है? गोल ओरिएंटेड पॉलिसी है। मतलब, अ, इस पॉलिसी के तहत सरकार आगे चल करके अपने किसी लक्ष्य को प्राप्त करना चाहती थी, इसलिए इस तरह की नीतियों का निर्माण हुआ है। दूसरा देखो, public policy represents the outcome of the government's collective actions, है ना। कहता क्या है कि अगर बात आप पब्लिक पॉलिसी की करते हो तो पब्लिक पॉलिसी जो है वो रिप्रेजेंट करता है, वो बयां करता है किस चीज़ को, आउटकम, है ना, मतलब वो नतीजे को बयां करता है जिसमें गवर्नमेंट के कलेक्टिव एक्शंस दिखते हैं। मतलब कि सरकार के तरफ से कौन सारे कदम उठाए जाएंगे, क्या वो कदम होंगे जिन कदमों से हमारे देश की भलाई होगी, देश का विकास होगा, उन सारे कदमों को बाबू हमारे देश में, अ, पब्लिक पॉलिसी के नाम से जानते हैं। कहता है it means that it is a pattern और कोर्स ऑफ एक्टिविटी और the governmental official and actors in a collective sense than being as their discrete and segregated decisions. वही कहता है बाबू, कहता है कि इसका मतलब है कि ये सरकार के तरफ से लिया गया एक कलेक्टिव डिसीजन है, है ना, ये मिला जुला करके लिया गया बाबू ये एक निर्णय है, जिस निर्णय से क्या होता है हमारे देश की सरकार जो है वो एक, अ, अपने देश को सुचारू तरीके से, सही तरीके से आगे बढ़ा पाती है। कहता है the whole legal system of India stands on collective actions. कहता है कि पूरा, अ, हमारे देश का जो लीगल सिस्टम है, है ना, वो स्टैंड करता है किस पे, कलेक्टिव एक्शन पे। मतलब कि हर किसी का एक्शन, हर किसी का सोच क्या है, ये उस पे स्टैंड करता है। The courts of law starting from a magistrate court to Supreme Court, the duties and the courts of conduct of the जजेस, the involvement of lawyers and public prosecutors, the role of police and forensic experts, the appointment of juries and the, uh, are the example of collective opinions, है ना, कलेक्टिव एक्शंस। बच्चे अगर आप देखो तो बात मजिस्ट्रेट से लेकर के सुप्रीम कोर्ट तक की तुम कर लो, जजेस की जो ड्यूटी होती है, लॉयर्स का जो काम होता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर्स जो होते हैं, सरकारी वकील जो होते हैं, उनके जो भी, अ, जो काम होते हैं, फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स की बात कर लो, अ, ज्यूरी का अ, अपॉइंटमेंट कह लो, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं बाबू किसके, ये सारे के सारे एग्जाम्पल हैं हमारे देश के बने हुए नियम कानून के, नीतियों के, और उन्हीं नीतियों के, उन्हीं नियम कानून के तहत इन सबको चलना पड़ता है। तीसरा पॉइंट देखो क्या कहता है, कहता है public policy is what the government actually decides और चूज टू do. Public policy के बारे में कहता है कि सरकारी नीतियों के बारे में कहता है, और कहता है कि सरकारी नीतियां जो हैं वो ऐसी नीतियां हैं जिन नीतियों के बारे में सरकार सच में क्या सोच रही है या सरकार सच में क्या करना चाहती है, ये उसी का एक परछाई है, है ना, ये उसी का एक रिफ्लेक्शन है। मतलब सरकार अपने देश को कैसे आगे बढ़ाना चाहती है वो सारी चीज़ें सरकार के नीतियों से पता चलती है, है ना। कहता है it is the relationship of the government units to the specific field of political environment in a given administrative system. कहता क्या है, कहता है ये रिलेशनशिप है किसका, गवर्नमेंट यूनिट्स का, to the specific field of political environment. कहता है जिसमें बातें किसकी होती हैं, पॉलिटिकल इन्वायरमेंट की बातें होती हैं in a given administrative system, है ना, एक खास तरह के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम की ये बातें होती हैं। It can take variety of forms like law, ordinances, court decisions, executive orders, decisions, etc, है ना। कहता है यहाँ पे बातें किसकी होती हैं, अलग-अलग तरह के लॉ की, ऑर्डिनेंसेस की, कोर्ट के डिसीजन की, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के डिसीजंस की, इन सारे चीज़ों की। In India most of these public policies are written statements and these are decided by government and other regulatory bodies. हमारे देश की बात की जाती है और कहता है कि हमारे देश में ये सारी पब्लिक पॉलिसियां जो होती हैं वो एक रिटन स्टेटमेंट है, वो लिख करके दी गई स्टेटमेंट है और ये सब डिसाइड की जाती हैं सरकार के द्वारा या किसी और तरह के रेगुलेटरी बॉडीज़ के द्वारा, है ना, ये उन लोगों के द्वारा ये सारी चीज़ें बनाई जाती हैं, ठीक है। फोर्थ पॉइंट अगर देखो तो कहता है public policy is positive in the sense that it depicts the concern of the government. Public policy जो है वो क्या है, positive, uh, is positive in the sense that, positive sense में लिया जाता है कि, uh, कि वो डिस्क्र-, uh, डिपिक्ट करता है, वो इस बात को बयां करता है कि गवर्नमेंट जो है वो किस तरह से देश के डेवलपमेंट में, देश के ग्रोथ में अपने आप को इन्वॉल्व कर रही है, कितना अपने आप को शामिल कर रही है, and involve its action to a particular problem on which the policy is made, है ना। कहता है कि एक खास तरह की समस्या, जिस समस्या के निपटारे के लिए कोई भी नीति बनाई गई है, उस नीति की बात करता है, है ना। तो पब्लिक पॉलिसी जो सरकारी नीति है बाबू, वो बेसिकली वो नीति जो है वो नीति, अ, कहीं ना कहीं हमारे देश को आगे बढ़ाने के लिए, हमारे देश के तरक्की के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है। It has the sanction of law and authority behind it. कहता है कि इसमें बातें होती हैं लॉ की, इसमें बातें होती हैं बाबू कहीं ना कहीं उन अधिकारों की जो अधिकारें मिली हुई होती हैं, अ, किसी भी एक इकोनॉमी को चलाने के लिए, अ, सरकार के तरफ से अलग-अलग गवर्नमेंट बॉडीज़ को या अलग-अलग प्राइवेट बॉडीज़ को। कहता है it negatively it involves decision by the governmental officials regarding not taking any action on a particular issue, है ना। क्या कहता है, कहता है कि ये शामिल करता है उन सारे निर्णय को सरकार के द्वारा जो लिए जाते हैं, है ना, जिसमें कहीं ना कहीं बातें होती हैं, अ, उन सारे चीज़ों की जिसमें गवर्नमेंट किसी भी तरह से कोई एक्शन नहीं ले रहा होता है अलग-अलग तरह की समस्याओं पे, है ना। कहता है in nations run by autocratic military dictators and, uh, dictatorial minority we see exceptions and their public policy turns often negative. कहता है हम लोग हमेशा देखते हैं कुछ ऐसे एक्सेप्शन जहाँ पे कई बार जो सरकारी नीतियाँ होती हैं वो निगेटिव हो जाती हैं, वो नकारात्मक हो जाती हैं, वो देश के लिए काम नहीं करती हैं। For entrepreneurs, business house, it is very important to know the major fundamental policies followed by a government before entering into a new country.
कहता है जितने भी उद्यमी हैं, जितने भी वैसे व्यापारी हैं जो किसी भी नए देश में जा रहे हैं, वहाँ जा कर के अपने व्यापार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो इस बात को समझ सकें कि उन्हें नीतियों का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। अगर उन्हें नीतियों का ज्ञान नहीं होगा तो वो देश को, इकॉनमी को, उस देश की अर्थव्यवस्था को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। ये कहता है यहाँ पे कॉन्सेप्ट, है ना। जैसे सबसे पहले प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करना होता है। प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के बाद जब समस्या की पहचान होती है तो फिर उस समस्या के सुधार के लिए नीति का निर्माण, पॉलिसी फॉर्मुलेशन, फिर उस पॉलिसी को अडॉप्ट किया जाता है, स्वीकारा जाता है, उसको लागू किया जाता है, उसको जांचा जाता है, है ना, और तब जाकर के बाबू किसी भी तरह के एक समस्या का समाधान किया जा सकता है, है ना। किसी भी अर्थव्यवस्था में जितनी भी अलग-अलग समस्याएं हैं उन सारी समस्याओं का समाधान होता है, ये ध्यान रहेगा। Component of public policy process. अब देखो पब्लिक पॉलिसी के प्रोसेस का क्या-क्या कंपोनेंट है। Public policy process is continuous in nature. अगर बात तुम पब्लिक पॉलिसी के प्रोसेस की करते हो तो कहता है कि ये कंटिन्यूअस है नेचर में, है ना, ये लगातार है, ये पॉलिसियां जो हैं, ये नीतियां जो हैं वो लगातार बनाई जाती हैं, ठीक है। <coughs> It involve certain distinct components as shown in the above figure. कहता है कि इसमें हमेशा आपको अलग-अलग तरह के कंपोनेंट्स दिखेंगे, अलग-अलग तरह के हिस्से आपको दिखेंगे जो ऊपर आपको एक फिगर में दिखाया गया है। These components are interconnected by various types of communication and multiplicity of feedback loops. कहता क्या है, ये सारे जो कंपोनेंट्स हैं वो सारे कंपोनेंट्स इंटरकनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे से जुड़े हुए, हो, हुए होते हैं by various types of communication, अलग-अलग तरह के कम्युनिकेशन से, और मल्टीप्लिसिटी ऑफ फीडबैक लूप्स। और साथ ही साथ बाबू ये सब जुड़े हुए होते हैं फीडबैक से, मतलब वो जितनी भी पॉलिसियां होती हैं उन सारे पॉलिसियों में लोग अपना राय विचार दे सकते हैं कि क्या ये पॉलिसी सही है, क्या इससे देश का भला होगा या नहीं होगा। कहता है in India the law making has a distinct process. हमारे देश में लॉ मेकिंग के एक अलग तरीके हैं। The Indian Parliament at the central level and legislative assemblies and councils wherever applicable at the state level are the law making bodies. कहता है कि हमारे देश में जो पार्लियामेंट है सेंट्रल लेवल पे, लेजिस्लेटिव असेंबलीज जो हैं, असेंबलीज एंड काउंसिल्स जो हैं स्टेट लेवल पे, ये सब लॉ मेकिंग बॉडीज हैं। Indian Parliament consist of two houses. India parli-, India हमारे देश के पार्लियामेंट में दो हाउस होते हैं, एक Lok Sabha, house of the people and Rajya Sabha और काउंसिल ऑफ स्टेट्स, है ना, एक लोकसभा और दूसरा राज्यसभा। The process of law making in relation to parliament may be defined as the process by which legislative proposal brought before it and then is translated into the law of the land. क्या कहता है बाबू?
कहता है किसी भी लॉ को तैयार करने का जो तरीका होता है वो तरीका मतलब वो प्रोसेस जो है वो पार्लियामेंट से शुरू होता है, है ना। कहा जाता है कि एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें लेजिस्लेटिव प्रपोजल की बात होती है, जहाँ पे एक लेजिस्लेटिव प्रपोजल आता है और उसके बाद उसको ट्रांसलेट किया जाता है लॉ ऑफ द लैंड, मतलब उस जगह के लिए वो एक नियम बन जाता है। It depends on the society to decide which issues should be enacted. कहता है ये निर्भर करता है उस समाज पे जहाँ पे इस बात का निर्णय होता है कि कौन सा नियम लागू किया जाए, कौन सा नियम लगाया जाए। Law is the effective part of a governmental policy. कहता है लॉ जो है वो एक इफेक्टिव पार्ट है, है ना, किसका, गवर्नमेंटल पॉलिसी का, मतलब सरकारी नीतियों का एक सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा है कौन, अलग-अलग तरह के नियम, अलग-अलग तरह के कानून। In many parts of India water is considered free. Bharat के बहुत सारे हिस्सों में पानी मुफ्त माना जाता है। But in real life government spends huge amount of money to clean water to make it fit for drinking. लेकिन अगर वास्तविकता की बात की जाए, सच्चाई की बात की जाए, तो सरकार बहुत सारे पैसे खर्च करती है उस पानी को साफ सुथरा रखने के लिए ताकि वो पीने लायक हो सके। The government may institutionalize a new policy to stop wastage of drinking water. Rain water harvesting has become integral part of building in many cities. ये लो, कहता है गवर्नमेंट जो है, है ना, उसने बहुत सारे ऐसे पॉलिसीज़ को स्टार्ट किया है जिसमें ड्रिंकिंग वाटर को वेस्ट ना किया जाए, बर्बाद ना किया जाए, जिसमें हम लोग बारिश के पानी को हम लोग, अ, जमा कर पाएँ ताकि हार्वेस्टिंग के लिए इस्तेमाल हो पाए, है ना। कहता है the process of law making in India may be broadly divided into three stages. Phase, pre legislative phase, legislative phase and post legislative phase. Pre legislative phase comprises identification of new, uh, need for a new law or an amendment to an existing legislation. कहता क्या है, प्री लेजिस्लेटिव फेज की अगर बात करो तो उसमें देखा जाता है कि हमारे देश में क्या कोई ऐसी समस्या है जिस समस्या के समाधान के लिए हमें नए नियम की बात, नए नियम की शुरुआत करनी पड़ेगी, है ना, या फिर क्या कोई ऐसी समस्या है जिस समस्या के लिए हमें पुराने ही किसी नियम को बदलना पड़ेगा, अमेंड करना पड़ेगा। Drafting of the propose law, फिर हम लोग उस लॉ को ड्राफ्ट करते हैं। Seeking inputs, comment from different ministries and public revisions of the draft bill to incorporate such input. कहता क्या है कि इसमें हम लोग अलग-अलग मिनिस्ट्री से राय विचार लेते हैं और उसके बाद फिर उसको ड्राफ्ट किया जाता है। And getting the same vetted by the law ministry, और कहता है कि और फिर उसको हम लोग लॉ मिनिस्ट्री से फिर हम लोग आगे बढ़ाते हैं। It is then presented to the cabinet for approval, फिर उसको कैबिनेट में भेजा जाता है अप्रूवल के लिए। The propose legislation is brought to the parliament and is referred to the standing committee. कहता है वो जो लेजिस्लेशन होता है, वो जो नियम, वो जो रूल, वो जो कानून बना होता है, उसको पार्लियामेंट में लिया जा, लाया जाता है और फिर वहाँ पे जो कमिटी होते हैं उन सारे कमिटी को रेफर किया जाता है। After the cabinet approves the bill it is introduced in the parliament. Cabinet के अप्रूवल के बाद वो पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस होता है। On introduction of the bill the minister of the concerned department may send notice demonstrating the intention that the bill may be moved, considered and passed, be referred to the select committees of the house, joint committee of both house और eliciting public opinion. कहता क्या है कि जब वो बिल एक बार पास होके आ जाता है पार्लियामेंट में, तो पार्लियामेंट में आने के बाद जितने भी उसके मिनिस्टर्स कंसर्न्ड है, जो जो चाहते हैं कि ये बिल पास हो जाए, वो एक नोटिस देते हैं, जिस नोटिस में उस बिल को डिमॉन्स्ट्रेट किया जाता है, बताया जाता है कि मैं इस बिल को क्यों पास करवाना चाहता हूँ, इसका मेरा इंटेंशन क्या है, है ना। और उसके बाद बाबू जो दोनों हाउसेस होते हैं उन दोनों हाउसेस के जितने भी मिनिस्टर्स होते हैं उनके राय विचार उस बिल पे लिए जाते हैं। The house votes on the bill with amendments. House जो है वो बिल पे वोट करता है अमेंडमेंट के साथ, if any, अगर कोई भी तरह का बदलाव पॉसिबल है तो। If the bill is passed in one house it is then sent to the other house. कहता है अगर बिल किसी एक हाउस में पास हो जाए तो फिर उसको ट्रांसफर कर दिया जाता है दूसरे हाउस में। Once the bill is passed by both the houses, एक बार जब दोनों हाउसेस के द्वारा, दोनों सदनों के द्वारा जब बिल को पास कर दिया जाता है, a copy of the bill is sent to legislative department of ministry of law and justice for scrutiny. कहता है कि उसका एक कॉपी जो है वो भेज दिया जाता है लेजिस्लेटिव डिपार्टमेंट को, है ना, जिसमें उस ministry of law and justice को, ताकि उस बिल का स्क्रूटनी हो सके, उसकी जांच पड़ताल हो सके। Post scrutiny by the ministry of law and justice it is presented to the president for assent. कहता है कि पोस्ट स्क्रूटनी की बात अगर करते हो, जब वो एक बार पास हो जाता है, जब दोबारा उसकी जांच पड़ताल होती है तो ministry of law and justice के द्वारा वो होता है और फिर उसको प्रेसिडेंट के सामने प्रेजेंट किया जाता है ताकि वो अपनी सहमति उस बिल पे जता सके। The president has the right to seek information and clarification about the bill. President के पास, राष्ट्रपति के पास ये अधिकार होता है कि तुम जो बिल पास करवा रहे हो, तुम जो नई नीति बना रहे हो, वो नई नीति किस लिए है, उस नीति के लिए बताना पड़ेगा तुमको कि ये नीति क्यों बनाई जा रही है, है ना। उसको तुम्हें प्रेसिडेंट के सामने एक्सप्लेन करना पड़ेगा। And may also return it to the parliament for reconsideration. और फिर उसको रिटर्न भी किया जा सकता है पार्लियामेंट को, ताकि पार्लियामेंट उस बिल को पास करने से पहले, उस नियम को लागू करने से पहले एक बार फिर से उसके बारे में सोचे। After the president give assent the bill is notified as an act. कहता है कि जैसे ही पार्लियामेंट अपनी सहमति दे देता है, वो बिल जो है वो एक अधिनियम बन जाता है, वो एक एक्ट बन जाता है। These communication and feedbacks interact in a number of ways. कहता है ये जो कम्युनिकेशन है, ये जो फीडबैक है, ये अलग-अलग तरीके से होते हैं। Policy making is a dynamic process. Policy निर्णय मतलब कि किसी भी नीति को बनाना, किसी भी पॉलिसी को कंस्ट्रक्ट करना, ये एक डायनेमिक प्रोसेस है, मतलब ये लगातार चलता रहता है।
Public policy in almost all cases lays down general directives rather than detailed instructions on the main lines of action to be followed. कहता क्या है बात, अगर आप पब्लिक पॉलिसी की कहते हो, करते हो तो इन ऑलमोस्ट ऑल केसेस, सारे केसेस में ये हमेशा बात करता है जनरल डायरेक्टिव्स की रैदर देन डिटेल्ड इंस्ट्रक्शन। इसमें कभी भी डिटेल्ड इंस्ट्रक्शन नहीं होते हैं। On the main lines of action to be followed, और साथ ही साथ कहता है कि बात यहाँ पे, अ, उस मेन लाइन की होती है जिसमें एक्शंस को फॉलो किए जाते हैं। After main lines of action are decided upon, detailed sub policies that translate the general theory into more, uh, concrete terms are usually needed to execute it. कहता क्या है, कहता है after main lines of action, है ना, एक्शन के मेन लाइन के बाद की अगर बात की जाए तो कहता है कि डिटेल्ड सब पॉलिसीज, है ना, मतलब कि डिटेल में जितनी भी पॉलिसियां होती हैं उनको ट्रांसलेट किया जाता है, जनरल थियरी की बात होती है। फिर यहाँ पे, uh, in, into more concrete terms usually needed to execute it, कहता है कि अब वो सही तरीके से उन सारे, uh, बिल को फिर एग्जीक्यूट किया जाता है, लागू किया जाता है। और policy decision making can result in a social action, कहता है पॉलिसी डिसीजन मेकिंग जो है वो सोशल एक्शन में रिजल्ट करता है, क्योंकि जैसी तुम्हारी नीति होगी वैसे ही समाज में लोग उसी तरीके से काम करेंगे। The policies of most socially significant decision making such as most public policy making are intended to result in action. कहता है कि बहुत सारे ऐसे पब्लिक पॉलिसी होते हैं जिस पब्लिक पॉलिसी में लोग जो हैं वो अलग-अलग तरह के एक्शंस लेते हैं। Also policies directed at the policy making apparatus itself such as efficiency drives in government are action oriented. कहता है कि जो भी सरकार के तरफ से जितनी भी नीतियां बनाई जाती हैं, ये सारी की सारी नीतियां जो होती हैं बच्चे, वो सब के सब एक्शन ओरिएंटेड होती हैं, है ना। अब देखो कुछ नेचर है यहाँ पे पब्लिक पॉलिसी के, क्या है ये सारे नेचर, इनके बारे में बड़े ध्यान से देखना। Public policies are of three types. Public policy जो होती हैं वो तीन तरह की होती हैं। पहला रिस्ट्रिक्टिव, दूसरा रेगुलेटरी, तीसरा फैसिलिटेटिंग। अगर रिस्ट्रिक्टिव पॉलिसी की बात करते हो तो कहता है restrictive policies curtail all benefits in some particular issues. For example custom duties may be impose to protect Indian products. ये लो, कहता है कुछ ऐसी नीतियां होती हैं जो हमें बचाती हैं, जो हमारी सुरक्षा कवच के तौर पे काम करती हैं। जैसे बच्चे यहाँ पे बात कस्टम ड्यूटी की हो रही है और कहता है कि कस्टम ड्यूटी जो है वो क्या है, वो हमारे देश में जितने भी प्रोडक्ट बनते हैं उन सारे प्रोडक्ट को या फिर बाहर के देशों से जो प्रोडक्ट आते हैं उन सारे प्रोडक्ट पे लगाए जाते हैं ये कस्टम ड्यूटी, है ना। क्यों ये लगाया जाता है? ताकि हमारे देश में जो प्रोडक्ट बनते हैं उनको प्रोटेक्ट किया जा सके, उनका सेल बरकरार रखा जा सके। बाहर के प्रोडक्ट आ जाएंगे, उनका टेक्नोलॉजी ज़्यादा, अ, एडवांस है बाबू, उनके गुड्स सस्ते होंगे, हमारे देश के जो प्रोड्यूसर है बेचारे भूखे मर जाएंगे। फिर कहता है regulatory practices, regulate the activities of a particular sector of economy, the regulator checks deviations in set practices and policies.
फिर कहता है एक रेगुलेटरी प्रैक्टिस होता है जिसमें हम लोग अपने देश में हो रहे एक्टिविटी को खास करके किसी आ, किसी एक आ, खास सेक्टर में, जैसे किसी भी एक सेगमेंट की बात कर लो, सेगमेंट की जैसे बैंकिंग की ही बात कर लो, तो वहाँ पे बाबू क्या होता है कि कुछ ऐसे एक्टिविटीज़ होते हैं जिनको रेगुलेट किया जाता है, है ना, जिसमें रेगुलेटर जो होता है मतलब कि वो इस बात को ध्यान देता है बाबू कि कहीं ना कहीं जितनी भी नीतियाँ बनाई गई हैं उन सारे नीतियों में कहीं ना कहीं मतलब उस रेगुलेटर के तरफ से इस बात का ध्यान रखा जाता है कि कोई परिवर्तन तो नहीं हो रहा है, है ना। जैसे आरबीआई का एग्जांपल ले लो और बाकी सारे कॉमर्शियल बैंक्स का एग्जांपल ले लो, तो यहाँ पे आरबीआई क्या ध्यान रखता है बच्चा? आरबीआई ये ध्यान रखता है कि जितने भी कॉमर्शियल बैंक्स हैं वो सारे के सारे कॉमर्शियल बैंक्स कहीं किसी भी तरह के सरकार की बनाई गई नीतियों का उल्लंघन तो नहीं कर रहे हैं, है ना, ये सारी बातें। फिर कहता है Reserve Banks of India is a major regulator for banks. RBI also regulates the money market and forex market operations. Securities and Exchange Board of India. SEBI was founded to regulate the equity, bond and derivative markets, including mutual funds. Insurance Regulatory Development Authority IRDA is the regulator of the insurance industry. अभी आपने जितने का भी नाम यहाँ पे देखा हो, जैसे आरबीआई के बारे में आप देख रहे हो तो आरबीआई जो है वो जितने भी बैंक्स हैं उन सारे के सारे बैंकों को रेगुलेट करती है। बात अगर आप सेबी की करते हो, Security and Exchange Board of India की करते हो, तो ये सेबी जो है हमारे देश में जितने भी शेयर मार्केट्स हैं उन सारे के सारे शेयर मार्केट को रेगुलेट करता है। आईआरडीए की अगर बात करते हो तो इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी की बात होती है, तो हमारे देश में जितने भी इंश्योरेंस से रिगार्डिंग जितने भी फर्म्स हैं, जितने भी इंडस्ट्रीज हैं, उसको रेगुलेट करता है आईआरडीए। तो ये पॉलिसी बच्चा आपका रेगुलेटरी प्रैक्टिसेस में आता है।
मिलते हैं हम लोग फिर से अपने दूसरे लेक्चर में चैप्टर नंबर फोर के, और वहाँ पे कुछ और आगे की बातें इस चैप्टर की हम लोग देखते हैं बच्चे। देख वहाँ पे हम लोग कुछ और आगे की बातें करते हैं, जानते हैं कि इस चैप्टर में हमें और क्या-क्या सीखना है और क्या-क्या जानना है। ठीक है बच्चा पार्टी, तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में। Thank you, bye bye.